क्योंसर नंबर जो 2nd है एक positive number is 5 times another number एक positive number है जो कि किसी दूसरे number का कितना है 5 times तो यहाँ पर 1st number 2nd number के according भी कर सकते हैं लेकिन मैं another number और positive number के according ही लिख देता हूँ ताकि आसानी से क्योंसर समझ में आ जाए तो एक तुमाल या another number है another number जैनि कि एक तो कोई दूसरा number है जिसको हमने माना x है तो positive number क्या होगा positive number उसके लिए लिखा हुआ है positive number क्या हो जाएगा 5 times the another number another number हमने माना x तो positive number क्या है is 5 times another number तो 5x हो जाएगा इतनी बात आसानी से समझ में आ जाएगी पहली लाइन के वज़ा से आगे है, if 21 is added to both the numbers, 21 add कर ले तो 5X ये अलग number है, इसमें भी 21 add कर लेते हैं, और एक number क्या है, X, उसमें भी 21 add कर लेते हैं, तो अब ये नए numbers बन चुके हैं then one of the new numbers, ये दोनो numbers है, उनमें से एक number क्या है becomes twice the other new number, एक number दूसरे का twice है, तो अब बड़ा number 5X है, इसमें 21 add क्या है, तो ये वाला number, इस छोटे वाले number का कितना है, double, तो इसको जब हम लोग double करेंगे, तो ये दोनो क्या हो जाएंगे, equal हो जाएंगे इस तरीके से बात है तो ये वाला number क्या है, इस वाले number का double, तो इसको double करेंगे, तो दोनो equal होंगे की नहीं होंगे, जैसे मैं कहूं कि 4 है न, 2 का double है, तो 2 को मैं double करूंगे, तो इसके equal होगा की नहीं हो जाएगा, इस तरीके से बात कही गई है, तो यहां से अब आगे हम लोग solve करते हैं, दोनों में 21 एड़ किया, फिर एक number दूसरे वाले का क्या था, double था, ऐसे क्योशन में लिखा हुआ है, उसके according हमने equation बनाई, अब यहां से 5x plus 21, 2 को x से multiply करेंगे, 2x, और 2 को 21 से करेंगे, तो 21 तो 42, ये अपना 5x अपनी जिगर पे है, 2x इधर आएगा, तो minus 2x हो जाएगा, ये 42 अपनी जिगर पे है, plus 21 इधर आएगा, तो minus 21 हो जाएगा 5x minus 2x कितना हो गया 3x equal to, 42 में से minus 21, तो 21 ही आएगा x equal to कितना हो जाएगा, 21 upon 3, तो x equal to आगया, 37 जा 21 तो x आगया, 7 यानि जो another number है, वो तो क्या है, 7, और जो positive number उसका 5 times है, तो 75 जा 35, वो number कौन सा हो गया 35, अब हम लोग चेक कर लेदें कि अपना answer right है कि नहीं है, कैसे चेक करें तो इसने कहा है कि 21 add करो दोनों में, तो 35 इसमें भी हमने 21 add कर लिया तो कितना आगया, 56 कितना हो गया, 56 अब दूसरे वाले number की बात करें, 7 7 में 21 add कर लिया, तो 28 हो गया, वो 28 का double कितना होता है, 56 होता है कि नहीं होता तो इस तरह के से हम लोग चेक कर सकते हैं, दोनों 56 हो गया तो अपना answer क्या हो गया, right हो गया तो यह था कि उसा number second